नमस्कार ग्यानदा नौलेच में आपका हर्दिक स्वागत है आज का विशे है मन चाही नोक्री पाने के लिए कर सकते हैं इन पांच में से कोई एक उपाए वर्तमान समय में विरोजगारी एक बहुत बड़ी समस्या है नोक्री ना होने के कारणन ना तो समाज में मान समान मिलता है और ना ही घर परिवार में यदि आप भी विरोजगार हैं और बहुत प्रेतन करने पर भी आपको रोजगार नहीं मिल रहा है तो निराश होने की कोई जुरुत नहीं है बस अपना ये इन पाँच में से कोई एक हुसान उपाए पहला उपाए की बात करता हूँ रोजाना शिवलिंग पर जल चड़ा कर चावल अर्पित करें दूसरा है इंट्रुविव देने जाते समय यदि रास्ते में कोई गाए नजर आ जाए तो उसे गुड़ खिला कर जाए तीसरा है रोज सुभा पक्षियों को सात अनाजों को एक सात मिला कर मिक्स कर रहें सात अनाजों को सतनाजा कहते हैं सतनाजा कहकर आप मार्किट से लेंगे तो आपको यह मिल जाएगा तो साथ अनाजों को एक साथ मिलाकर रोज सुबा पक्षियों को खिलाएं घर से निकलने से पहले हनुमान चालिसा का पाट करना चाहिए और बजरंग बली का उड़ता चाहिए और उसकी पूजा करनी चाहिए तो यह थे पांच उपाए इन में से आपको यह कर सकते हैं तो आशा करता हूँ कि आपकी यह मुश्किल दूर होगी और आपको रोजगार मिलेगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होते से लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल ग्यानदा नोलेज को सबस्क्राइब जरूर करें मिलेंगे एक लए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार